मध्य प्रदेश के शासकीय कर्मचारियों अधिकारियों की सेवानिवृत्ति यानी रिटायरमेंट की आयु बासठ से बढ़कर पैंसठ वर्ष होने के आसार बन गए हैं। यानी मंत्रालय में छह वर्ष के बाद एक बार फिर रिटायरमेंट की आयु सीमा बढ़ाने की तैयारियां चल रही हैं। इस संबंध में एक फाइल आवेदन के साथ तेजी से दौड़ रही है। डॉक्टर यादव सरकार ने रिटायरमेंट की आयु सीमा बढ़ाकर बासठ से पैंसठ वर्ष करना स्वीकृत कर लिया तो इसका प्रदेश के करीब साढ़े चार लाख अधिकारियों एवं कर्मचारियों को लाभ मिलेगा। राज्य कर्मचारी कल्याण समिति ने शासकीय सेवकों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा में एकरूपता लाने के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को पत्र लिखा है। इसमें कहा गया है कि शासकीय सेवकों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ साल से बढ़कर पैंसठ साल करने पर शासन विचार करे। उन्होंने लिखा है कि सरकार को शासकीय कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु बढ़ानी चाहिए, क्योंकि पदोन्नति नहीं होने की वजह से सरकारी विभागों में कैडर गड़बड़ा गया है और कई विभागों में बड़ी संख्या में पद खाली हैं। राज्य कर्मचारी संघ के प्रांतीय उपाध्यक्ष और प्रवक्ता सुभाष शर्मा ने बयान देते हुए कहा है कि सरकार को रिटायरमेंट के साथ नए पद सृजित करना चाहिए, जिससे कि पढ़े लिखे नौजवानों को रोजगार के अवसर मिल सकें। इसके साथ ही सरकार को कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की परीक्षाओं में चयनित छात्र छात्राओं को तुरंत नियुक्ति प्रदान करनी चाहिए, जिससे कि विभागों में कर्मचारियों की संख्या तो बढ़ेगी ही, साथ ही बेरोजगारी भी घटेगी।
मध्य प्रदेश राज्य कर्मचारी संघ का मैं प्रांतीय उपाध्यक्ष हूँ, प्रवक्ता भी हूँ और शिक्षक जो हमारे साथी हैं नियमित शिक्षक मोर्चे का मैं अध्यक्ष भी हूँ। आप यदि कह रहे हैं और हम कई बार पेपरों में पढ़ भी रहे हैं कि सरकार जो है वो बासठ साल से पैंसठ कर रही है, तो ये अब वो किस आधार पर कर रही हैं, ये उनकी योजना है। ठीक है, यदि उम्र बढ़ती है तो ये हम इसका हम स्वागत करते हैं, लेकिन मेरा ये कहना ये है कर्मचारी हित को देखते हुए कि हमारे देश में बेरोजगारी बड़े पैमाने पर है और हमारे कई साथी लोग जो हैं, जो अतिथि शिक्षक हैं, उनको कम से कम नियमित किया जाए। और कई हमारे पास जो है इंटरव्यू होते हैं दो हज़ार अठारह में या दो हज़ार आठ में इंटरव्यू हुए पी एस सी वालों के, उनके अभी तक अपॉइंटमेंट नहीं हुए। ऐसे कई हमारे पास हैं कि जिनका कि हमारे चयनित शिक्षक हैं, उनका अपॉइंटमेंट नहीं हो पाया, उनको ऑर्डर नहीं पा रहा। उनकी भर्तियाँ करें और नए पदों को क्रिएट करें, नए पदों को भर्ती करें और युवक लोगों को मौका मिलना चाहिए। अब जहाँ तक आपने प्रश्न किया सिक्सटी फाइव ईयर्स का, मेरा ये मानना है कि सिक्सटी फाइव ईयर्स वैसे अधिक होती है और मेरा सरकार से ये अनुरोध रहेगा कि यदि ऐसा होता करते भी हैं तो कम से कम जो है ऐसा ऑप्शन भी दिया जाए कि यदि जिसको लेना है सिक्सटी फाइव तक काम करे और जिसको नहीं करना है वो वॉलंटियर रिटायरमेंट ले ले, पाँच वर्ष पूर्व ले ले, जब भी उसका मन करे वो ले ले। और जो लोग वास्तविक में हमारे मेडिकल भी चेकअप होना चाहिए, यदि वो योग्य नहीं है तो उनको वॉलंटियर रिटायरमेंट लेना चाहिए।
और आपके माध्यम से, क्योंकि मैं देखा हूँ कि आपकी जो भी खबर आप चलाते हैं हमेशा वो सत्य निकलती है। आप जो भी योजना और जो भी सरकार आपके सूत्रों के माध्यम से आप प्राप्त करते हो, मैं धन्यवाद देता हूँ। और पुनः यदि आपके को जानकारी है कि सिक्सटी फाइव हो रही है तो ठीक है, कर्मचारी हित के लिए ये तो योग्य है ही है, स्वागत योग्य है। लेकिन अन्य पहलुओं पर अवश्य ध्यान दें। हमारे प्रदेश के लिए ये अति आवश्यक है लोगों को अधिक से अधिक अवसर मिले, नौकरी का, रोजगार का अवसर मिलना चाहिए।